हेलो एवरीवन तो आज मैं चली गई थी carnival में, जो कि न्यूज़ एटीन बांग्ला की तरफ़ से किया गया था अस्तबल मैदान में। तो मैं गई थी अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ और घुसते ही पूरे मेले में हम दोनों ने एक चक्कर लगाया। फिर हमें दिखता है ये वाला सनराइज़ का स्टॉल। तो इधर दिया जा रहा था सबको एक एक कूपन और ये फिलअप करने के बाद ही सबको सनराइज़ का एक एक गरम मसाला दिया जा रहा था। और वो कूपन फिलअप करके जमा देने के बाद होने वाला था एक रात को लकी ड्रॉ, जिसमें जीतने से आपको मिलेगा बहुत सारा गिफ्ट्स। तो इधर मुझे और मेरे बेस्टी को मिल गया था मुफ़्त का एक एक गरम मसाला और बाकी तो पता था हम जीतने नहीं वाले क्योंकि हमारा जो फूटा किस्मत है। सो इधर मैं और मेरा बेस्टी थोड़ा नौटंकी कर रहे थे और मैं, मेरा और एक बेस्टी आने का भी वेट कर रही थी इधर। फिर जहाँ पे परफॉर्मेंस हो रहा था, मैं और मेरी बेस्टी चले गए उधर और जाके हम दोनों ने मिलकर देखा रियांग डांस। हम दोनों तो यही सोच रहे थे कि यार ये लोग बैलेंस कैसे कर लेते हैं, वो भी इतने अच्छे से। सो, आप लोगों को ज़रा टाइमिंग बता देती हूँ, ये वाला carnival करीब पाँच बजे से स्टार्ट हुआ था शाम का और रात का दस बजे तक शायद रहने वाला था। सो, इस carnival पे बहुत सारा स्टॉल बैठा था, स्पेशली फ़ूड का स्टॉल थोड़ा ज़्यादा था। और ये देखो कितना सुंदर सुंदर और क्यूट हैंडमेड चीज़ों का स्टॉल। और इस carnival में कुछ हैंडमेड चीज़ों का स्टॉल था और कुछ स्टॉल कोलकाता से भी आया था। और ये देखो इस carnival पे सेल्फी पॉइंट भी था और इस जगह का थीम था क्रिसमस। इसका मतलब आप लोग अभी आके पिक्चर क्लिक करके जा सकते हो और 25 तारीख को ये पिक्चर्स पोस्ट कर सकते हो। और इनसे मिलिए, ये आ गई मेरी दूसरी बेस्टी। और ये देखो कितना सुंदर सुंदर साड़ी का कलेक्शन, यार मैं तो इधर ही पिघल गई। और ये वाला रेड साड़ी मुझे बहुत पसंद आया था। फिर हम चले गए थे दूसरे स्टॉल में और इधर कुर्ता सेट का कलेक्शन बहुत अच्छा अच्छा था। और ये देखो हमारी बंगाली एक्ट्रेस सोनामुनी आई थी, कितनी सुंदर है ना यार ये। सो, ये वाला carnival स्टार्ट हुआ है आज से, मतलब 15 दिसंबर से, और ये वाला carnival तीन दिन रहने वाला है। फिर हमें और एक स्टॉल से मिला था मुफ्त का एक एक फ्रूटी। फिर इधर से हम चले गए घर, टाटा बाय बाय।